Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन जो कि वो देंगी Lawrence Bishnoi वर्सेस सलमान खान पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
Bishnoi बचपन में 1998 में वो मात्र पांच साल कुछ पांच साल कुछ महीने का था और अचानक से उसको अपने गांव में पता चलता है कि सलमान खान जो है वो पास के गांव जोधपुर में आए हैं अपनी पूरी क्रू टीम के साथ हम साथ साथ की शूटिंग करने के लिए।
पाँच साल।
बच्चा Lawrence Bishnoi बहुत खुश होता है कि सलमान खान आए हैं, सलमान खान शूटिंग करने आए हैं, हम भी जाएंगे अपने अब्बा, अपने पिताजी के साथ, अपनी माता के साथ देखने के लिए, अपने परिवार वालों के साथ देखने के लिए। और वो खुशी आधी अधूरी रह जाती है कि Lawrence Bishnoi के पिता और उनके पूरे घर वाले बहुत मायूस हो जाते हैं क्योंकि उसी शूटिंग के दौरान में सलमान खान अपनी जीप लेकर के निकलते हैं और एक काले हिरन को मार गिराते हैं, क्योंकि उनको खुशियां मनानी होती हैं, क्योंकि उनको शराब पीना होता है तो हिरन के गोश्त के साथ पीना होता है।
अच्छा।
और वहां से एक बच्चे के दिमाग में ये बात आती है, 1730 की कहानी जो नाना नानी ने सुनाया, फिर 1996 की कहानी जो माता पिता ने सुनाया, और फिर उन्नीस सौ अंठानवे की कहानी जो Lawrence Bishnoi ने बचपन में अपनी आंख से खुद ही देख लिया कि ये लोग, और खास करके एक खास मजहब वाले लोग, अपने त्योहार, अपनी खुशी, अपना जलसा, अपना जुलूस, अपनी मजलिस, अपनी अपनी तकरीर, हर चीज के बाद अपनी खुशी को पूरा करने के लिए किसी ना किसी जानवर को काट ही देते हैं, मार ही देते हैं। मुझे अब एक बात बताएं शोएब कि एक तरफ बहराइच में रामगोपाल शर्मा मिश्रा की मौत इसलिए की जाती है क्योंकि वो एक हरा झंडा उतार करके भगवा झंडा लहराता है और मुसलमान उसकी छाती में 35 गोलियां दागते हैं, उसके नेल्स को प्लास से उखाड़ते हैं, उसके नाक के अंदर वायर, नंगी वायर डाल करके करंट डाल देते हैं। तो एक हरे झंडे के लिए इतनी सख्त सजा दी जा सकती है, तो क्या काला हिरन जिसको पूजता है बिश्नोई समाज, क्या उसके लिए उसका गुस्सा वाजिब नहीं है? उसके लिए भी गुस्सा वाजिब है।
अच्छा।
मैं ये नहीं कह रही, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही हूं कि जो वो कर रहा है Lawrence Bishnoi वो सही है।
क्राइम इज क्राइम, नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
मैं यही मैं यही पूछना चाह रहा था कि आप मतलब ये मेरा इस वीडियो को करने का मकसद ही ये है कि मैं दोनों साइड की ओपिनियन क्लियर कर सकूं। मतलब कुछ लोग ये कह रहे हैं, जैसे इस साइड पे लोग ये कह रहे हैं कि भाई Lawrence Bishnoi जो है गलत कर रहा है, कुछ लोग, बहुत से लोग ये कह रहे हैं, आपने भी बोला कि भाई वो अपने समाज को या इस तरीके से वो अगर कर रहा है तो बेहतर कर रहा है, मैं कह रहा था। लेकिन आपकी इसके ऊपर क्लियर कट क्या ओपिनियन है जो आपने दी, मैं चाहता हूं फिर एक दफा अगर रिपीट कर दें कि आपकी Lawrence Bishnoi के हवाले से क्या ओपिनियन है, मतलब आप उसे सपोर्ट कर रही हैं, उसके काम को सपोर्ट कर रही हैं या फिर नहीं सपोर्ट कर रही?
काला कोट पहनने के बाद और संविधान की किताब हाथ में लेने के बाद जो गैंगस्टर है वो गैंगस्टर है, और न्यायपालिका उसको अगर फांसी की सजा देगी तो उससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है।
ठीक है, ठीक है,
लेकिन जब अगर कोई क्रिमिनल कोई क्राइम करता है तो उसके इतिहास को जानना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि शोएब आप भी लॉ के स्टूडेंट हैं और मैं भी।
में क्यों?
उसके इतिहास को जानना बहुत जरूरी होता है। जब कोई हिट एंड रन का केस आता है तो सबसे पहले क्या पूछा जाता है? देखो, सबसे पहले पता करो कि वो पीकर तो नहीं है, दारू तो नहीं पीता हुआ है।
ठीक है, हम्म,
अगर कोई अपनी माँ को मारता है तो सबसे पहले ये पूछा जाता है क्या इसका बचपन का कोई हिस्ट्री है क्या, पिता भी मारते थे क्या, अब्बा भी मारते थे क्या, है ना।
बिल्कुल,
हमें अगर कहीं पर खुजली होने लगती है तो डॉक्टर सबसे पहले क्या पूछता है, आपके मम्मी को भी होता था, आपके पापा को भी होता था।
हम्म,
शुगर होता है तो सबसे पहले पूछा जाता है घर में किसको है, हिस्ट्री बताओ।
हिस्ट्री चेक की जाती है।
तो इसलिए मैंने अभी हिस्ट्री बताई है, मैं उसको समर्थन नहीं कर रही हूँ Lawrence Bishnoi को, लेकिन उसके गुस्से की वजह बता रही हूँ कि एक खास मजहब वाले एक हरे झंडे के लिए 35 गोलियां दागते हैं हिंदू के, हिंदू के सीने में।
हम्म,
तो Lawrence Bishnoi ने 1730 से सहा है, बिश्नोई समाज ने 1730 से सहा है। और मैं Bharat की पुत्री होने के नाते बहुत शर्म महसूस करती हूँ कि हमने अकबर को पढ़ा, हमने बाबर को पढ़ा, हमने औरंगजेब को पढ़ा, हमने शाहजहां की अश्लीलता पढ़ी, बेहूदगी पढ़ी, औरंगजेब के तलवार को पढ़ा हमने, बाबर के कई कई मंदिरों के तोड़ने की कहानियां हमने पढ़ी, लेकिन हमने बिश्नोई समाज को नहीं पढ़ा जो ये बताता है कि, कि मजबूरी क्या होती है, जो ये बताता है कि माफी क्या होती है, जो ये बताता है कि, कि 363 लोगों ने बलि दे दी अपनी एक पेड़ को बचाने के लिए, जो ये बताता है कि सहा किसको जाता है। जो बिश्नोई समाज की कहानी हमें बहुत बचपन में पढ़नी चाहिए थी, वो आज मैंने पढ़ा 5 घंटा फ्लाइट पर, आज मैंने पढ़ा, मुझे अफसोस हो रहा है।
ठीक है, ठीक है नाजिया जी, ये आपको अगर स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, सिर्फ नाम लिखेंगे, सिर्फ India की न्यूज नहीं, ये आपको India के न्यूज चैनल, Pakistan के न्यूज चैनल, ये देख रही हैं आप, उर्दू में बाकायदा तौर पे ये लिखा है, Pakistan के न्यूज चैनल पे ये बाकायदा जिक्र किया जा रहा है। वो कुछ लोग ये कह रहे हैं दी हिंदू डॉन, कुछ लोग कह रहे हैं salmankhan को कत्ल की धमकी, यानी कि ये Pakistan में जो दिया गया, फिर इसके अलावा कुछ लोग ये कह रहे हैं Lawrence Bishnoi नेक्स्ट दाऊद इब्राहिम, ये चीज की जा रही है। इवन pakistan से भी बहुत से लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं। क्या कहना चाहेंगी आप कि Lawrence Bishnoi इस टाइम सिर्फ India का टॉपिक रह गया या इंटरनेशनल? अमेरिका ने भी ये बोल दिया, कनाडा की तरफ से भी ये स्टेटमेंट आई, pakistan में मैं आपको ये सबूत दिखा सकता हूँ, मतलब ये ये pakistan का और ये कोई छोटा चैनल नहीं है, ये मेन स्ट्रीम मीडिया है, मैं नाम नहीं लूंगा लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया जो लोग पाकिस्तानी चैनल्स देखते हैं उन्हें आइडिया होगा। और ये पूरी लिस्ट है, आप देखेंगे ये पूरी लिस्ट है जिसमें ये देखें, ये भी pakistan का एक बहुत बड़ा चैनल है, ये आप देख रही होंगी ब्रेकिंग न्यूज।
salmankhan की गाड़ी पर हमला, मुझे उर्दू नहीं आती।
हाँ, और यानी वो गलत भी और झूठ भी सब कुछ है, लेकिन मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि इसके अंदर हमें भी इशू आता है। क्या कहना चाहेंगी इस टाइम Lawrence Bishnoi का दबदबा हो, क्या आपको लगता है कि पूरी दुनिया में कि जी कोई एक हिंदू जाग उठा है? वो हिंदू जिसके बारे में pakistan में हमें हिंदुओं के बारे में जो बताया जाता है, देखने वाले कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि जो मैंने सीखा, समझा, सुना, मैं तो वही शेयर कर रहा हूँ कि भाई हिंदू समाज जो है बहुत बहुत जो है ना वो लड़ते नहीं है, लड़ाई से दूर रहते हैं, वो माइंड से गेम करते हैं, माइंड से जंग करते हैं। लेकिन उसी समाज में से अगर Lawrence Bishnoi आ रहा है जो ओपनली कहता है, और बड़ी बात यह कि ओपनली कहता है हाँ भाई ये हमारी गैंग ने किया या ये हमारे लोगों ने किया, यानी एक्सेप्ट करने की हिम्मत रखता है। क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
नॉन स्टॉप मुझे पांच मिनट दीजिएगा, नॉन स्टॉप।
ठीक है।
आपने अभी हिंदू समाज की बात कही, हमारे, हमारे हिंदू समाज में जो है ना, अस्त्र और शस्त्र दोनों की बात कही गई है।
अच्छा,
भगवान राम अगर वनवास पे गए तो उन्होंने रावण का भी वध किया। कृष्ण कन्हैया जो बांसुरी वाले से जाने जाते हैं, उन्होंने महाभारत भी कर लिया। तो जब, जब बात अपने, अपने धर्म की आती है, अपने धर्मा की आती है, अपने घर की बहू बेटियों की आती है, तो हिंदू अस्त्र और शस्त्र दोनों की जुबान जानते हैं।
ठीक है,
शिवाजी महाराज जिन्होंने पेट फाड़ दिया था अफजल खान का, पेट फाड़ दिया था, मुगल का आखिरी चश्मा चिराग था अफजल खान, उसका पेट फाड़ दिया था शिवाजी महाराज ने। राजपूतों, राजपूत के महाराजाओं की कई कहानियां हैं जिन्होंने बताया था मुगलों को कि हमें कमजोर मत समझना, हम मौका देते हैं, हम, हम तुमको चांस देते हैं कि संभल जाओ, सुधर जाओ, संभल जाओ, सुधर जाओ, लेकिन अगर तुम बिल्कुल नहीं सुधरने का आ, मतलब जिद पकड़े हुए हो तो फिर हम तुमको बताएंगे कि मेरे वेदों और ग्रंथों में अगर अस्त्र है तो शस्त्र भी है। अब आती है बात कि आपने कहा कि Lawrence Bishnoi को अभी पूरे वर्ल्ड में उसका नाम चल रहा है।
ठीक, डिस्कस किया जी।
मुझे समझ नहीं आ रहा है कि जस्टिन ट्रूडो की पैंट क्यों गीली हो जा रही है Lawrence Bishnoi का नाम सुनने से, ये तो मुझे नहीं समझ में आ रहा।
लेकिन ऐसा है कि नहीं?
Pakistan के आतंकवादियों, let me complete, Pakistan के आतंकवादियों को पजामे में सुस्सू क्यों हो जा रहा है Lawrence Bishnoi का नाम सुनने से, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, मैं नहीं समझ पा रही हूँ भाई।
ji.
उसकी जो उसकी जो बात है वो क्रिस्टल क्लियर है, उसको सलमान खान से प्रॉब्लम है, उसने बता दिया है, बाकी तो उसने कुछ नहीं बोला है। वो जो करता है वो एक्सेप्ट करता है। वो दाऊद इब्राहिम जैसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि दाऊद इब्राहिम हिजड़ा है। दाऊद इब्राहिम पर्दे में छुप करके वार करता है। दाऊद इब्राहिम कभी ये बोलता नहीं है कि मैंने किया। लेकिन Lawrence Bishnoi पक्का मजबूत मर्द है, वो अगर कुछ करता है तो पुलिस खोजती ही रहती है और वो पहले ही बोल देता है कि भैया इतना खोजो मत, मैंने किया है।
<laughs> ठीक है।
वो बोल देती है, इतना टाइम तो बर्बाद कर रहे हो, मैंने किया है।
और ये इधर सेम।
अब आती है तीसरी बात, शोएब, सुनना बहुत जरूरी है।
जी जी। ठीक है।
अब आती है सलमान खान की बात। कल दो दिन पहले उसने दो करोड़ की बुलेट प्रूफ कार खरीदी, वाई प्लस सिक्योरिटी। मुझे तो समझ में नहीं आता है कि ऐसे ऐसे अश्लील, बेहुदा, बदतमीज, चर्ची, गंजड़ी सलमान खान को और जिहादियों को पालने वाले सलमान खान को और आतंकियों को और मुफ्ती तारिक जमील के स्लीपर सेल और हनी ट्रैप की लड़कियों को पालने वाले सलमान खान को वाई प्लस सिक्योरिटी सरकार ने दिया ही क्यों है? सबसे पहला सवाल। दो करोड़ की बुलेट प्रूफ गाड़ी खरीदा है डर के मारे, क्योंकि फटी पड़ी है अभी सलमान खान की, पैंट गीला हो चुका है, ऐसे ऐसे करके चलता था, ऐसे ऐसे करता था, आज फट गई एक छोटे से बच्चे को देख करके, क्योंकि उन्नीस सौ नाइनटीन नाइनटी एट में जब वो शूटिंग करने गया था तो Lawrence Bishnoi पांच साल का था।
अच्छा।
अब मेरा सवाल यहाँ पर आता है कि दो करोड़ की गाड़ी खरीदने से बेहतर ये नहीं होता कि राजस्थान जाता, बिश्नोई समाज के मंदिर में बैठता, माफी मांगता और दो करोड़ रुपया बिश्नोई समाज के गरीब लोगों को देकर चला आता,
क्या बात।
कर लेता ये।
लेकिन, लेकिन इसमें एक चीज मैं ये भी कहना चाहूंगा, ये मैंने कमेंट बॉक्स में देखा है अपने भी और दूसरी वीडियोस जो लोग अ, मतलब प्रोग्राम कर रहे हैं Lawrence Bishnoi के हवाले से, कि अगर let's suppose Salman Khan Lawrence Bishnoi की बात मान लेता है तो फिर ऐसा होगा कि भाई कल को कोई भी किसी को भी कह देगा कि भाई मेरी ये बात है, इस पे ऊपर माफी मांगो, सॉरी करो, अदरवाइज मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। अ, क्या ये इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे, मतलब अगर ऐसा होता है
नहीं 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 शोएब, देखिए इल्जामात मेरे ऊपर भी नहीं नहीं
तो कल को कोई भी उठ के कह देगा कि भाई सलमान खान ने एक दफा ये किया था तो इसके ऊपर आप माफी मांग ले, नहीं तो मैं ये वो, तो फिर ये गेम एक चल पड़ेगी।
नहीं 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 शोएब, इसमें भी दो बातें, ए, एक बात है जो बहुत डिटेल में करनी, डिटेल में सुनना चाहिए और पेशेंस से सुनिए।
जी जी।
सलमान खान एक बहुत ही अश्लील, बेहुदा और बदतमीज एक्टर है, ठीक है। पहला तो ये हो गया, और दूसरा ये हो गया, देखिए मेरे ऊपर भी बहुत सारे इल्जामात लगे थे कि मैंने इस्लाम के खिलाफ बात किया है, नाउजुबिल्लाह, पर मैंने, हाँ, लेकिन मैंने किया नहीं था, मैंने किया नहीं था तो मैंने उसको प्रूफ कर दिया, कोर्ट के अंदर भी किया और कोर्ट के बाहर भी किया, इसलिए मैंने माफी नहीं मांगी।
देखा था, बिल्कुल ऐसे ही है।
लेकिन अगर मैंने किया होता तो मैं डेफिनेटली माफी मांगती, हर हाल में माफी मांगती, एक लाख बार माफी मांगती, एक लाख बार माफी मांगती, ठीक है।
ठीक है। जबरदस्त, जबरदस्त। ये ये उन लोगों के ये ये उन लोगों के मुंह पे तमाचा है जो मुझे भी ये कहते हैं कि जी ऐसी औरत को बिठा लेते हो जो कि ऐसा बात करती है वैसी बात करती है।
लेकिन किया नहीं था।
वो अभी भी वो ये ओपनली कह रही है कि भाई पहले नंबर में मैंने आज तक कुछ ऐसा बोला नहीं, और अगर बोला भी है तो मैं माफी मांग लेती हूँ, that's it. मैं कहता हूँ नाजिया जी इस बात पर आपको मैं अप्रिशिएट करता हूँ, और मुझे भी इस चीज के ऊपर की जरूरत है कि भाई अगर मेरे मुंह से कभी कोई ऐसा निकल जाता है कोई बात, ये नहीं मजहब को लेके, ओवरऑल किसी का भी दिल दुखता है तो भाई मैं पहले ही माफी मांग लेता हूँ, कोई ऐसा इशू नहीं है।
तो अब बात
और क्या नाजिया जी माफी मांगने वाला छोटा हो जाता है?
नहीं, हमारे इस्लाम के हिसाब से तो माफी मांगने वाला बड़ा है, माफी मांगने वाला बड़ा है, माफ करने वाला बड़ा है।
ज- जबरदस्त
ये तो, ये तो भाई हमारे, हमारे सुन्नत रसूल में आता है। अब आती है बात कि सलमान खान अभी तक दाऊद इब्राहिम का जो उसका जो लिंक था और जो दबदबा था उससे वो बाहर नहीं निकल पा रहा है, ठीक है।
होता ही है। हम्म।
अब आती है तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, उसने एक बार दारू पी करके बहुत सारे गरीबों पर अपनी गाड़ी चढ़ा दी थी, जिस जिसमें भी जिसमें भी बड़ा तोड़ जोड़ कर करके बड़े बड़े नेताओं ने, कांग्रेस के नेताओं ने उसको बचा लिया था, ठीक है।
हाँ, ये भी हमने सुना था।
अब ये ह-, हिरन वाले मामले में सलमान खान पहले ही कोर्ट को बोल चुका है कि उसने गोली नहीं चलाई थी।
जी बिल्कुल।
अब अगर वो Lawrence Bishnoi से माफी मांगता है तो कहीं ना कहीं वो कोर्ट के केस में फंस जाता है कि गोली उसने चलाई थी, ये वो माफी नहीं मांग रहा है।
लाई है, हाँ, ये भी एक टेक्निकल बात है।
इ-, अगर कोर्ट का मसला नहीं होता तो सलमान खान की जिस हिसाब से पै-, पतलून अभी गीली है, जिस हिसाब से उसकी फटी पड़ी है, वो बैठ करके माफी मांग लेता। लेकिन अब हो क्या गया है सलमान खान के लिए, इधर कुआं उधर खाई और बीच में फंस गया सलमान भाई, ये हो गया है।
हम्म। ठीक ठीक है।
अब इसमें, अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि बहुत अच्छा हुआ है कि Lawrence Bishnoi ने ये चैप्टर खोला है और ये चर्चा छेड़ी है।
जी। अच्छा।
अब क्या होगा कि Bharat के सभी लोगों को Bollywood Muslim actor mafia gang समझ में आएगा, माफिया गैंग समझ में आएगा और खुल करके सबके सामने आएगा कि अब तक किन किन एक्टर और एक्ट्रेस का लिंक जो है वो दाऊद इब्राहिम से जुड़ा हुआ है।
और महाराष्ट्र में रहने वाले किन-किन नेताओं का लिंक जो है वो अब तक दाऊद इब्राहिम से जुड़ा हुआ है और दाऊद इब्राहिम का पैसा कहां-कहां किन-किन फिल्मों में लगा हुआ है, ये भी खुल करके।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia khan जी ने ना सिर्फ Lawrence Bishnoi की बल्कि पूरे बिश्नोई समाज के बारे में बात की और हमें काफी सारी जानकारी भी दी। तो आशा करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.